नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी, Suryavanshi Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। भारतीय संविधान का भाग 2 जो नागरिकता का उपबंध करता है, उसके विषय में आज हम संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक सामान्य सी जानकारी दे देता हूं कि नागरिकता शब्द अर्थ क्या रखता है। जाहिर सी बात है कि नागरिकता किसको कहेंगे, इंग्लिश में सिटीजनशिप किसको कहेंगे, तो इसका उत्तर यह है कि नागरिकता एक ऐसा अधिकार है जो राज्य द्वारा जनता को प्रदान किया जाता है। अब दूसरा प्रश्न यहीं से निकलता है कि राज्य क्या है। अच्छा, ये सब समझाने का उद्देश्य ये है कि जो नागरिकता अलग-अलग प्रकार हैं वो सब भी यहीं से जन्म लेते हैं, जिस प्रकार से राज्य का प्रकार होता है। तो राज्य के विषय में ऐसा कहा गया है कि राज्य के मूल रूप से चार तत्व होते हैं। पहला होता है इसका क्षेत्रफल, दूसरा होता है इसका एक सीमित निर्धारित क्षेत्र या भूभाग या सीमा, सो कुछ भी कह सकते हैं आप। तीसरा इसका सबसे महत्वपूर्ण तत्व है वो होता है आपका जनसंख्या, कि राज्य में जनसंख्या होना आवश्यक है। और चौथा और आखिरी तत्व है इसका सरकार या शासन। तो ये चार तत्व मिलकर राज्य का निर्माण करते हैं। अब राज्य किस प्रकार से बनता है वही तय करेगा कि वहाँ की नागरिकता क्या होगी। अब बात कर लेते हैं अलग-अलग राज्यों के निर्माणों की। जैसे इतिहास में आपने सुना होगा ब्रिटेन। ब्रिटेन एक ऐसा राज्य है जहाँ पे आज भी राजतंत्रात्मक व्यवस्था चलती है, राजा का शासन चलता है। वहाँ पे एक निश्चित क्षेत्रफल है, उसका एक निश्चित भूभाग है, उसकी एक स्थलीय सीमा है, वहाँ पर एक जनसंख्या है और वहाँ पे एक शासन तंत्र भी है जिसको सरकार कहते हैं। वहाँ की सरकार ने वहाँ की जनसंख्या को देखते हुए या वहाँ के नागरिकों को देखते हुए उनको नागरिकता के अधिकार दिए और वहाँ की नागरिकता उन्होंने दी है एकल नागरिकता के रूप में। वहीं दूसरी ओर आपको पता है कि हमारे पास United State of America USA जैसा एक राज्य है। यूएसए राज्य के इतिहास में चलते हैं तो वहाँ पर कभी राजा का शासन नहीं रहा। वहाँ पर पहले आदिम जनजातियों का शासन हुआ करता था। फिर उपनिवेशिक काल में ब्रिटेन और कई अलग-अलग उपनिवेशों का वहाँ पर साम्राज्य रहा। ब्रिटेन ने सर्वाधिक वहाँ पे उपनिवेश हासिल किए और इन उपनिवेशों के विरुद्ध वहाँ के निवासियों ने क्रांति करी और क्रांति फलस्वरूप अमेरिका आज़ाद हुआ। जब अमेरिका आज़ाद हो रहा था तो वहाँ के राज्यों का स्वरूप तेरह अलग-अलग पृथक राज्यों में बटा हुआ था। ये तेरह राज्यों ने मिलकर एक संयुक्त राज्य का निर्माण किया। तो यहीं से निकल कर आता है कि वहाँ पर कुछ छोटे राज्य थे, उन छोटे राज्यों ने बड़े राज्यों का निर्माण किया। तो यहाँ पर अमेरिका के पास में एक इंटरनल छोटा राज्य है और उन सभी छोटे-छोटे राज्यों से मिलकर एक बड़ा वृहद राज्य का निर्माण हो जाता है। इस राज्य की एक निश्चित सीमा है, इस राज्य की एक निश्चित जनसंख्या है, इस राज्य का एक क्षेत्रफल है और इस राज्य में ही सरकार है। और इस सरकार ने वहाँ की नागरिकता के लिए कुछ उपबंध किए हैं और वो उपबंध ऐसे हैं कि वहाँ की नागरिकता को दोहरी नागरिकता के अंतर्गत रखा जाता है। अमेरिका की नागरिकता किस प्रकार की हुई? दोहरी। वहाँ पे ऐसा होता है कि व्यक्ति राज्य का भी नागरिक होता है और राष्ट्र का, देश का भी नागरिक होता है। तो इस प्रकार से नागरिकता जो है एक सामान्य से अर्थ में समझी जा सकती है। अब इसकी बात करें भारतीय अर्थों में, तो भारत के विषय में आपने सुना होगा कि भारत एक ऐसा राज्य है जो स्वतंत्र हुआ और यहाँ पे बहुत सारी छोटी-छोटी रियासतें इसमें मिल गई। जब भारत आज़ाद हो रहा था तब हमारे पास ब्रिटिश हुकूमत के लगभग 11 प्रांत थे, 6 हमारे पास केंद्र शासित प्रदेश थे जहाँ पर ब्रिटिश हुकूमत चलती थी, और लगभग 500 या 550 प्लस हमारे पास देसी रियासतें थी जिनका हमने भारत में विलय किया था। इन सभी का विलय होने के बाद भारत का एक साम्राज्य बनता है, एक क्षेत्रफल बनता है, एक भौगोलिक सीमा बन जाती है, वहाँ पर रहने वाले निवासी हो जाते हैं और वहाँ की एक सरकार भी डेपुट हो जाती है। इस सरकार ने भारत के सभी नागरिकों को नागरिकता प्रदान की और ये नागरिकता का स्वरूप जो था भारत में एकल नागरिकता के स्वरूप में आपको दिखाई देता है। जिस प्रकार से भारत के राज्यों के लिए कहा जाता है कि भारत विभाजित राज्यों का अविभाजित संघ है, अर्थात हमारे यहाँ पर इंटरनल राज्यों का कोई अस्तित्व मायने नहीं रखता, इसलिए व्यक्ति को दोहरी नागरिकता नहीं दी जा सकती। जैसे आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं या आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप वहाँ के मूल निवासी होंगे, ना कि आप उस राज्य के नागरिक। आप सदैव नागरिक रहेंगे भारत के। अब भारतीय संविधान में नागरिकता के जो उपबंध हैं वो किस प्रकार के हैं और क्या-क्या उपबंध किए गए हैं, तो इसको समझने के लिए भारतीय संविधान में हमको चलना पड़ेगा। भारतीय संविधान का भाग 2 ये कहता है कि नागरिकता के कुछ उपबंध होंगे जो इस प्रकार हैं। इन उपबंधों को अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक वर्णित किया गया है। अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक। यही आपकी परीक्षा में एक साधारण सा प्रश्न आता है कि भारतीय संविधान में नागरिकता को किन अनुच्छेदों में लिखा गया है, तो वो अनुच्छेद है 5 से लेकर 11। अनुच्छेद 5 में कहा गया है कि संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता। यह अनुच्छेद प्रावधान करता है कि कोई व्यक्ति जो भारत में सामान्य तौर पे पिछले 5 वर्षों से अधिवास कर रहा हो तो वह भारत का नागरिक होगा। यह अनुच्छेद संविधान के प्रारंभ पर ही लागू होता है। अन्य उपबंध जो हैं वो संसद द्वारा विधि बनाकर स्पष्ट किए गए हैं। अनुच्छेद 11 का उपयोग करते हुए हमारी संसद ने 1955 में एक अधिनियम पारित किया जिसे कहा गया भारतीय नागरिकता अधिनियम। इस अधिनियम में कुछ संशोधन किए गए हैं। ये संशोधन जो हैं वो समय-समय पर किए गए हैं। अंतिम संशोधन 2015 में हुआ है। इसके तहत ये निर्धारित किया गया कि भारत की नागरिकता 5 प्रकार से प्राप्त की जा सकती है।
अर्थात जन्म के आधार पर, वंश परंपरा के आधार पर, पंजीकरण के आधार पर, देशीकरण के आधार पर और अंतिम रूप से अर्जित भूभाग के आधार पर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। अर्थात अगर कोई व्यक्ति जिसने साधारण रूप से भारत में जन्म लिया हो और उसके माता-पिता में से कोई भी भारतीय हो तो वह जन्म के आधार पर भारत का नागरिक हो सकता है। वंश परंपरा के आधार पर अगर किसी व्यक्ति के दादा दादी, नाना नानी भारत के नागरिक हों और उसने भारत के बाहर भी जन्म लिया हो तो भी वह भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकता है। इसे वंश परंपरा के आधार पर नागरिकता प्राप्त करना कहते हैं। पंजीकरण के आधार पर नागरिकता प्राप्त करने के लिए पहले कुछ उपबंध थे इसमें कि अगर कोई व्यक्ति भारत में सामान्य तौर पर छः माह तक भारत में अगर निवास कर लेता है तो वो पंजीकरण के लिए अप्लाई कर सकता है और आवेदन करने के पश्चात उसे नागरिकता प्रदान की जा सकती है। परंतु इसमें संशोधन करके छः माह के स्थान पर अब पाँच वर्ष का प्रावधान कर दिया है कि साधारण तौर पर अगर कोई भारत में पाँच वर्ष तक रह रहा है तो वो पंजीयन के आधार पर भारत का नागरिक बन सकता है। बात की जाए देशीकरण के आधार पर तो भारत का नागरिक देशीकरण के आधार पर बनने के लिए किसी भी व्यक्ति को भारत में कम से कम दस वर्षों तक सामान्य तौर पर निवास करना होगा। अगर कोई व्यक्ति भारत में सामान्यतः दस वर्ष तक निवास करता है तो वह देशीकरण के आधार पर भारत में नागरिकता प्राप्त करने के लिए आवेदन कर सकता है और नागरिकता प्राप्त भी कर सकता है। अंतिम जो पांचवा पॉइंट है वो है अर्जित भूभाग के आधार पर नागरिकता प्राप्त करना। यदि भारत में कोई विदेशी क्षेत्र आकर मिल जाता है या भारत युद्ध के आधार पर किसी क्षेत्र को जीतकर भारतीय भूभाग या भारतीय राज्य क्षेत्र में जोड़ लेता है तो उस अर्जित भूभाग के जो नागरिक होंगे वो स्वतः ही भारत के नागरिक भी बन जाएंगे और वे भारत की नागरिकता प्राप्त कर लेंगे। अब बात की जाए कि नागरिकता प्राप्त तो की जा सकती है, परंतु क्या नागरिकता से आपको वंचित किया जा सकता है या नागरिकता के आपके अधिकारों को छीना जा सकता है? तो हाँ, 1955 का अधिनियम इस प्रकार का प्रावधान भी करता है। यदि इसके कुछ आधार हैं, मुख्यतः तीन आधार बताए गए हैं। पहला आधार ये है कि अगर आप अन्य देश की नागरिकता ग्रहण कर लेते हैं तो आपके नागरिकता संबंधी अधिकार समाप्त हो जाएंगे और ऐसे अधिकार स्वतः ही समाप्त माने जाते हैं। दूसरा पॉइंट कहता है कि यदि आप अपनी स्वेच्छा से भारतीय नागरिकता का परित्याग कर देते हैं तो आपके नागरिकता संबंधी सारे अधिकार समाप्त हो जाएंगे। तीसरा पॉइंट है कि अगर भारत सरकार द्वारा आपको नागरिकता से वंचित कर दिया जाए तो आपके नागरिकता के अधिकार समाप्त हो जाएंगे। अब प्रश्न उठता है कि भारत की सरकार आपको वंचित करेगी तो किन आधारों पर आपको वो वंचित कर सकती है? तो इसके लिए भी इस अधिनियम में स्पष्ट किया गया है कि सरकार आपको कुछ प्रकारों से नागरिकता से वंचित कर सकती है, जैसे कि यदि आप संविधान के प्रति अनिष्ठा दिखाते हैं, संविधान का अनादर करते हैं, अपमान करते हैं, अनिष्ठा दिखाने वाला कोई भी काम करते हैं, तो भारत सरकार आपकी नागरिकता आपसे छीन सकती है।
इसके अतिरिक्त भारत के शत्रु राष्ट्रों या युद्ध के समय आप शत्रु की सहायता करते हैं और इसमें आप सिद्ध हो जाते हैं कि आपने सहायता की, तो इस प्रकार से भी आपकी नागरिकता का हनन किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अगर आपने नागरिकता पंजीयन या देशीकरण के आधार पर गलत तरीके से प्राप्त कर ली है, फ्रॉड डॉक्यूमेंट दिखाकर या गलत किसी तथ्य को छुपाकर अगर आपने नागरिकता प्राप्त कर ली है, तो सरकार आपसे जो है नागरिकता के अधिकार भी छीन सकती है। इसके अलावा यदि आपने देशीकरण या पंजीकरण के आधार पर ही नागरिकता प्राप्त करी, परंतु आने वाले पाँच सालों के भीतर ही आपको किसी अन्य देश के द्वारा कोई दंड या सजा जिसके अंदर दो वर्ष तक का कारावास है सुना दी जाती है, तो आपकी नागरिकता समाप्त कर सकते हैं। इस प्रकार का जो अधिकार है वो सरकार के पास सुरक्षित है। इसके अलावा अगर कोई भारतीय स्त्री किसी विदेशी पुरुष से विवाह कर लेती है तो विवाह के पश्चात हमारी परंपरा है कि उसकी नागरिकता जो है वो समाप्त मानी जाएगी। लास्ट है कि लापता होने वाला जो आपने सेगमेंट सुना होगा, कंटिन्यू सात साल तक अगर लापता रहता है तो भी उसके जीवित होने की आशंका समाप्त हो जाती है। तो उसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति भारतीय राज क्षेत्र से लगातार सात वर्ष तक बाहर रहता है, भारत नहीं आता है, तो उसकी नागरिकता को समाप्त माना जाएगा। संविधान के उपबंधों की बात की जाए तो संविधान का अनुच्छेद पाँच संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता के विषय में कहता है। वहीं अनुच्छेद छः जो है वो ये प्रावधान करता है कि पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले जो व्यक्ति होंगे उनके नागरिकता संबंधी अधिकार क्या रहेंगे। यह अनुच्छेद बताता है कि अगर कोई व्यक्ति जो अविभाजित भारत में रह रहा हो और वो पाकिस्तान से भारत को गमन करता है या प्रव्रजन करता है तो वह व्यक्ति 19 जुलाई 1948 तक भारत में आ जाना चाहिए। अगर वह व्यक्ति 19 जुलाई 1948 तक भारत में आ गया है और साथ ही उस व्यक्ति के दादा दादी या नाना नानी में से कोई भी भारत का नागरिक रहा हो तो वह व्यक्ति भारत में नागरिकता प्राप्त कर सकता है। अगर कोई व्यक्ति 19 जुलाई 1948 की तारीख से पहले पहले नहीं आ पाया तो उस व्यक्ति का भारत में संविधान लागू होने से पहले तक भारत में पंजीकरण करा लेना आवश्यक है। इस प्रकार से भारत का नागरिक वो बन जाएगा। इसके बाद बात की जाए आर्टिकल सात की। अनुच्छेद सात कहता है कि भारत से पाकिस्तान को जाने वाले व्यक्तियों की नागरिकता संबंधी अधिकार। तो यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति 1947 में भारत से पाकिस्तान चला गया है, क्योंकि पाकिस्तान बना और पाकिस्तान में अगर चला गया है तो उसके भारत के नागरिकता संबंधी अधिकार समाप्त हो जाएंगे। परंतु अगर वो यहाँ से गया पाकिस्तान और पाकिस्तान उसको पसंद नहीं आया तो 1948 में वापस से 19 जुलाई 1948 में वापस भी भारत में आ सकता है और पुनः भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार से अगला आर्टिकल आता है आर्टिकल आठ। ये कहता है कि उत्पत्ति या उद्भव के आधार पर नागरिकता।
कहता है कि अगर भारत के बाहर किसी व्यक्ति का उद्भव या उत्पत्ति हुई है तो क्या वह भारत का नागरिक हो सकता है? तो इस संबंध में आर्टिकल आठ के अंदर स्पष्ट किया गया है। आर्टिकल नौ कहता है कि अगर कोई व्यक्ति भारतीय नागरिकता स्वेच्छा से छोड़ देता है तो वह व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा, ऐसे व्यक्ति के नागरिकता संबंधी अधिकार समाप्त हो जाएंगे। आर्टिकल दस कहता है कि नागरिकता का बना रहना, और इसके लिए ऐसा है कि संसद विधि द्वारा नागरिकता बने रहने के लिए प्रावधान कर सकती है। आर्टिकल ग्यारह नागरिकता संबंधी अधिकार जो हैं वो संसद बनाएगी। तो इस प्रकार से सामान्य से आर्टिकल हैं पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। ग्यारहवां संसद विधि बनाती है। तो इस प्रकार से हमारे नागरिकता संबंधी अधिकार समाप्त होते हैं। अब एक प्रश्न बच जाता है कि क्या भारत में दोहरी नागरिकता का प्रावधान किया जा सकता है? जैसा कि आपको पता है कि भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान हमने प्रारंभ में किया था, परंतु कुछ ऐसी कठिनाइयाँ देखने को मिली कि भारत के ऐसे नागरिक जो भारत के बाहर निवास करते हैं सामान्य तौर पर किसी बिजनेस के लिए, और उनको भारत में आने के लिए, अपने ही देश में आने के लिए नागरिकता संबंधी अधिकार एक रोड़े के रूप में परेशान करता है। उनको वीज़ा या पासपोर्ट उनके पास अगर नहीं है या कुछ प्रकार की डॉक्यूमेंटेशन नहीं है तो उनको भारत में घूमने फिरने के जो उनकी आज़ादी है उस पर थोड़ा सा अंकुश लगता है। इसको देखते हुए कि हमारे भारत के नागरिक जो बाहर हमारे लिए काम करते हैं, वहाँ से टैक्स भी देते हैं, पैसा भी मुहैया कराते हैं, उन लोगों को थोड़ी सी सहूलियत दी जाए। उसके लिए भारत में 2003 में एक नागरिकता संशोधन अधिनियम आया और उसके माध्यम से हमने भारत में दोहरी नागरिकता का प्रावधान शुरू करने की एक पहल करी। और इसके तहत हमने ये कहा कि भारत के जो सोलह देश हैं लगभग, जैसे कि यूएसए हो गया, ब्रिटेन हो गया, स्विट्ज़रलैंड हो गया, नीदरलैंड हो गया, पुर्तगाल, स्वीडन, फ्रांस, नीदरलैंड, आयरलैंड आदि ऐसे बहुत सारे देश हैं। इन सोलह राष्ट्रों के जो व्यक्ति हैं वो भारत के क्या कर सकते हैं, दोहरी नागरिकता के रूप से भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं और इन्हें भारत में घूमने के लिए किसी प्रकार के पासपोर्ट की आवश्यकता नहीं होगी। साथ में यह भी कहा कि ये व्यक्ति भारत में आके किसी प्रकार के ऐसे अधिकार की मांग नहीं करेंगे जो केवल नागरिकों के लिए, जैसे समता का अधिकार हो गया, तो इनको समता का अधिकार तो हमने नहीं दिया, परंतु भारत में घूमने की और इस प्रकार के आर्टिकल उन्नीस वाली आज़ादी हमने इनको प्रदान कर दी। वहीं दो हज़ार तीन का जो संशोधन था, इसको बाद में राष्ट्रपति ने अट्ठाईस जून दो हज़ार पाँच को एक अध्यादेश लाकर थोड़ा सा और परिवर्तन किया। इसमें यह कहा गया कि ऐसे देश जहां पर दोहरी नागरिकता का प्रावधान है और वहां के नागरिक भारत के प्रवासी नागरिक हैं, तो इन नागरिकों को भारत की नागरिकता दी जा सकती है। और इसे हमने कहा ओ सी आई, सीमा पारीय भारतीय नागरिकता, ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर पहली बार ओसीआई के माध्यम से दोहरी नागरिकता का प्रावधान किया। साथ ही 2015 में 10 साल बाद एक और अधिनियम लेके आए और यहाँ पे हमने कहा कि जो हमारे भारतीय नागरिक हैं, जो भारतीय मूल के व्यक्ति हैं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, और जो हमारे ओसीआई हैं, ओसीआई कार्ड धारक जो व्यक्ति हैं, सीमा पारी भारतीय नागरिक जो हैं, इन दोनों को विलय कर कर हम क्या करते हैं, दोहरी नागरिकता का एक प्रावधान कर देते हैं। तो आज वर्तमान में हमारे पास ओसीआई, सीमा पारी भारतीय नागरिक और भारतीय मूल के व्यक्ति के रूप में दोहरी नागरिकता के प्रावधान भी उपलब्ध हैं। इस प्रकार से नागरिकता के संपूर्ण चैप्टर को समझने के बाद हम ये देखते हैं कि हमारी एग्जाम में यहाँ से किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पर एक तिथि वाला प्रश्न आता है कि पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों की वो तारीख कौन सी है, तो आप वीडियो में पीछे जाके देख लीजिएगा वो तारीख कौन सी है, उसको नोट डाउन कर लीजिएगा। साथ ही यहाँ से पूछा जाता है कि भारतीय संविधान में जो नागरिकता अधिनियम है वो किस अनुच्छेद का उपयोग करते हुए बनाया गया है। तो आर्टिकल 11, संसद को विधि बनाने की शक्ति है, तो वो यहाँ से विधि बनाती है इसके लिए। इसके अलावा एक और प्रश्न आता है कि भारतीय नागरिकता जो है वो किस प्रकार की है, एकल है या दोहरी है। तो आखिरी में हमने दोहरी नागरिकता को समझा, परंतु भारत में एकल नागरिकता का ही प्रावधान है। दोहरी नागरिकता है तो एक केवल सहूलियत के लिए दी गई है, ठीक है। तो आप दोहरी नागरिकता में कंफ्यूज मत होइएगा, भारत की एकल नागरिकता ही है। अगला प्रश्न यहाँ से आता है कि OCI क्या है, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, तो इसका फुल फॉर्म आपको पता चल ही गया है, सीमा पारी भारतीय नागरिकता। नागरिकता की इस दोहरे स्वरूप को समझने के बाद एक बात स्पष्ट करना चाहूँगा कि यदि एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए कि भारत की नागरिकता का स्वरूप क्या है, तो आपको दोहरी नागरिकता नहीं लगाना है, आपको लगाना है कि भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान ही है। और इसके अलावा यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाता है कि PIO क्या है, तो उसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, और OCI का भी आपको फुल फॉर्म याद रखना है, ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया। अगर हिंदी में पूछा जाए तो सीमा पारीय भारतीय नागरिकता। तो इस प्रकार से आपके नागरिकता के सभी प्रश्नों का उत्तर इस वीडियो में देने की कोशिश की गई है। आगे हमसे जुड़े रहिए, तब तक के लिए बाय बाय।